नमस्कार, एक मुलाकात कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आप जानते हैं कि इस कार्यक्रम में हर बार एक नए मेहमान से हम आपकी मुलाकात कराते हैं। इस बार हमारे साथ एक बहुत ही मशहूर अभिनेत्री हैं जिनसे हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि वो कौन होंगे। मैं थोड़ी देर सस्पेंस ज़रूर रखना चाहूँगा, मैं उनका परिचय देते हुए, ताकि आप समझ सकें कि वो कौन हैं। दिल्ली में आपका जन्म हुआ, वहीं आप पली बढ़ी, लेकिन आपने अपना कार्यक्षेत्र मुंबई को बनाया। वहाँ एक टीवी सीरियल Amanat से आपने शुरुआत की और जल्द ही बॉलीवुड के कई फिल्मों में आपने कार्य किया और अपनी पहचान बनाई। विशेष करके यदि Lagaan फिल्म आपने देखी हो तो उसकी Gauri ज़रूर आपको याद होगी। इस देखा हो तो डॉक्टर सुमन आपको ज़रूर याद होगी। इसी प्रकार अनेक फिल्में आपने की हैं, तेलुगु फिल्में भी आपने की हैं, मलयालम फिल्में भी की हैं और साथ ही पंजाबी फिल्में भी आपने की हैं। साथ साथ आप Bharatnatyam की बहुत अच्छी डांसर हैं और स्टेज शो भी देश भर में करती रहती हैं। आप सिंगर भी हैं, डांसर भी हैं और मशहूर अदाकारा भी हैं। आइए आज की इस एक मुलाकात में उनका अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं। ग्रेसी जी, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन है।
शुक्रिया।
बहुत प्रसन्न हो रहे होंगे हमारे दर्शक आज Lagaan की Gauri को यहाँ देख करके या Munnabhai M.B.B.S. की डॉक्टर सुमन को देख के। आप किससे ज़्यादा अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस करती हैं?
Thank you. जो कैरेक्टर ऑडियंस को याद रहता है तो वो ऑटोमेटिक मुझे भी याद रहता है। जिससे मुझे इतना प्यार ऑडियंस का मिला तो वो मेरे लिए बहुत स्पेशल हो जाता है कि उससे एक अच्छा मैसेज गया ऑडियंस में और उन्हें याद रहा।
जी। हम्म, हम्म। लोग तो यही कहते होंगे जहाँ भी आप जाती होंगी तो Gracy Singh ji तो याद नहीं आती होंगी, हाँ Gauri, Gauri याद आती होंगी।
Lagaan. <laughs> Lagaan या बहुत से लोग चिंकी कहते हैं, तो वो किरदार के नाम से, तो वो मुझे लगता है कि एक सफलता है कि एक आर्टिस्ट के लिए कि वो किरदार को याद रखते हैं।
<laughs> जी।
तो जो रोल्स प्ले किए थे वो पसंद आए लोगों को।
बिल्कुल। जी जी। तो ग्रेसी जी, अ, ये आपके बचपन का स्वप्न था कि मुझे, अ, फिल्म लाइन में जाना है या अनायास ही ये हो गया?
ये तो अचानक ही था, बचपन में ऐसा कुछ नहीं सोचा था, क्योंकि मैं एक ऐसे परिवार से जुड़ी थी जहाँ पे एजुकेशन को बहुत इम्पोर्टेंस दिया जाता है और इस तरह की कोई सोचता भी नहीं कि हमें ऐसे डांस कर सीखना है या सिंगिंग या एक्टिंग।
जी, जी।
तो दूर दूर तक कहीं कोई कनेक्शन नहीं था किसी का भी कलाओं से। तो आ, मुझे शौक़ था डांस का, तो मैं ये आ, कोशिश करती थी सबको कन्विंस करने की कि ये बहुत प्योर आर्ट फॉर्म है, तो ये मुझे ज़रूर सीखना है। तो एंकरेज किया फिर पेरेंट्स ने और मैंने उसमें तालीम ली Bharatnatyam और Odissi.
जी, जी, जी। हाँ, हाँ, हाँ। उसके पश्चात जैसे ही आप मुंबई आई तो क्या ये अ, आपके मन में प्लान था कि अब मुंबई में जाकर के मुझे फ़िल्म लाइन जॉइन करनी है या टीवी में सीरियल करने हैं, या आपको बुलावा ही आ गया कि आपके किसी परफॉर्मेंस को देख करके?
जी हाँ, परफॉर्मेंस के बाद मुझे ये सीरियल के लिए बुलावा आए थे। पहले बहुत से आए थे तो मैं मना करती थी कि एक्टिंग शायद मुझसे ना हो पाए, कभी सोचा नहीं।
हम्म, हम्म।
लेकिन जब ये Amanat का स्क्रीन टेस्ट हुआ तो मुझे बहुत अच्छा लगा, वो कहानी भी अच्छी थी। और फिर मैंने ये सोचा कि जो भी रोल मैं करूं वो एक परिवार साथ में बैठ के देखे, खुश हो और कोई अच्छा मैसेज भी जाए।
हम्म, हम्म।
तो ये वैसा ही था जैसा मैंने सोचा कि अगर एक्टिंग करूँगी तो कुछ खास प्रोजेक्ट्स में।
जी।
और फिर Amanat में मेरा सिलेक्शन हो गया और कंटिन्यूएशन, फिर ऑडियंस का इतना प्यार मिला कि वो एक प्रोफेशन बन गया फिर धीरे धीरे।
<laughs> जी। बिल्कुल, Amanat के बाद तो फिर आपने कभी पीछे मुड़ के देखा ही नहीं है, आप लगातार आगे बढ़ती चली जा रही हैं। एक बहुत ही गहरी बात आपने कही है ग्रेसी जी कि अ, एक ऐसी कहानी हो, अ, चाहे वो फिल्म की हो चाहे सीरियल की हो, जिसे सब साथ बैठ करके देख सकें। हमारी संस्कृति ऐसी ही रही है। लेकिन आजकल जो फिल्में आ रही हैं या सीरियल में भी कई ऐसी चीज़ें शामिल हो गई हैं जिसके कारण शायद ये संभव नहीं हो पाता है। आपको क्या लगता है कि क्या कोई सकारात्मक परिवर्तन होना चाहिए दोनों ही चीज़ों में?
जी, इसका तो इंतज़ार मैं भी करती हूँ। शायद यही रीज़न है कि मैं बहुत ज़्यादा सिलेक्ट नहीं कर पाई प्रोजेक्ट्स को, तो क्योंकि मेरी जो चॉइस थी वो यही थी कि बहुत अच्छा मैसेज जाना चाहिए।
हम्म।
और मुझे इस बात की भी बहुत खुशी होती है, जो सिनेमा देखने वाले लोग हैं वो तो चलो हर फिल्म को पसंद करते हैं, लेकिन जो आध्यात्मिक लोग जुड़े हैं, क्योंकि बहुत से spiritual ऑर्गेनाइजेशंस से मैं जुड़ी थी यहाँ आने से पहले, तो सब जगह पे वो फिल्म एज अ सब्जेक्ट और एज अ लर्निंग लेसन दिखाई जाती है Lagaan.
हम्म।
तो इसलिए मुझे और भी खुशी हुई कि ऐसी फिल्में क्यों नहीं बनती, और भी बननी चाहिए, जिससे सब जगह से एक बहुत अच्छा सीखने को मिलता है कि हमें कैसे लाइफ में करेज रखना है और फेथ रखना है गॉड पे, विक्ट्री, इस तरह के मैसेजेस।
हम्म।
तो ये फिल्में लॉन्ग टर्म में लोगों को बहुत याद रहती हैं।
जी, जी, जी।
और जो बाकी हम सोचते हैं कि सक्सेस है, वो टेम्परेरी सक्सेस ज़रूर हो सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए हमेशा ऐसा ही होना चाहिए कि हमें अच्छा मैसेज देना है लोगों को।
ग्रेसी जी, ये जो आपने बात कही है विशेष करके, क्योंकि अ, मुझे ऐसा लगता है बचपन से मैं भी फ़िल्मों से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड रहा हूँ। जब देखते थे कि हीरो भाई 20वीं मंजिल से कूद रहा है तो इतनी डेयरिंग तो नहीं थी, हाँ किसी पेड़ की शाखा पे चढ़ के ज़रूर कूदने की कोशिश <laughs> करते थे।
या दीवार पे चढ़ जाते थे, कूदा करते थे कि हीरो कर सकता था, हम क्यों नहीं कर सकते।
ओके।
तो मुझे लगता है फ़िल्मों के माध्यम से या सीरियल्स के माध्यम से जो चीज़ें दिखाई जा रही हैं, हमारा युवा वर्ग उसे अपनाता ज़रूर है, चाहे वो अ, पहनने के स्टाइल हो, बालों के स्टाइल हो, चलने, बोलने आदि सबके स्टाइल हो।
यस। हम्म। जी। जी, बिल्कुल।
तो एक बहुत ही सशक्त माध्यम है समाज को बदलने का, समाज को कुछ पॉज़िटिव देने का। तो इसीलिए मैंने ये प्रश्न आपसे उठाया था कि ये चीज़ें कितनी महत्वपूर्ण हैं हमारे समाज के लिए और साथ ही साथ ऐसी चीज़ें जो प्रेरक चीज़ें, Lagaan की बात यदि हम कर लेते हैं, मुन्ना भाई की हम बात कर लेते हैं, एक सुंदर सा मैसेज है।
हम्म। जी।
क्या लगता है कम संख्या में ऐसी फ़िल्में क्यों बाहर आती हैं, ज़्यादा संख्या में क्यों नहीं आ पाती?
जी, ये तो मेरी भी इच्छा है एक्चुअली, ज़्यादा संख्या में आनी चाहिए, क्योंकि इसीलिए जब इस तरह की फ़िल्में पहले आया करती थी, अ, जब मैं बचपन में देखती थी तो उसे गोल्डन एरा कहते थे कि मैक्सिमम फ़िल्में हिट होती थी, क्योंकि सब में एक परिवार सब बैठ के देखते थे फ़िल्मों को और याद भी रहती थी उनको अच्छी फिल्म्स।
<laughs> जी। अ, हाँ। जी। हुँ।
तो अभी भी मुझे लगता है कि इस तरह की फ़िल्में ज़्यादा सक्सेसफुल होंगी। फिल्म इंडस्ट्री के थ्रू जो मैसेज जा सकता है, it's the best medium to improve the society.
हुँ, हुँ। बिल्कुल और एक व्यापक परिवर्तन हम जैसा चाहते हैं, वैसे समाज में ला सकते हैं।
Cinema. Exactly, yes. वो cinema is the best medium, उसके ज़रिए हम बहुत कुछ कर सकते हैं।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ। तो कहीं न कहीं एक जो अ, हिंसा या अश्लीलता या जो समाज में हम एक बुराइयों को फैलने की जो चीज़ें आज देख रहे हैं, कहीं न कहीं एक कारण, सारा कारण तो मैं नहीं कहता, कहीं न कहीं कारण मीडिया भी बन रहा है या फिर फ़िल्में और सीरियल्स भी बन रही हैं आपके विचार से?
जी।
एक परिवर्तन की मतलब।
अब मुझे ऐसा कहना चाहिए कि नहीं, लेकिन क्योंकि टेलीविज़न से भी जैसे मुझे कई बार अप्रोच करते हैं एक्टिंग करने के लिए, तो वो सभी कहानियाँ ऐसी होती हैं कि मैं उन्हें सिलेक्ट नहीं कर पाती। अफसोस होता है मुझे ना करते हुए, लेकिन ये एक रीज़न है कि शायद अभी मैंने दोबारा सीरियल नहीं किया, क्योंकि वैसी एक स्टोरी जो मैंने पहले की थी वैसी अभी बहुत कम है, है ही नहीं।
हुँ, हुँ। जी। हाँ। जी, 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 जी। चलिए हम उम्मीद करते हैं कि एक सुंदर और सकारात्मक परिवर्तन ज़रूर सब में आएगा और दर्शकों में भी वैसी ही रुझान पैदा होगी और इंडस्ट्री से भी वैसी सुंदर-सुंदर चीज़ें निकल के आएँगी, ऐसी हम उम्मीद करते हैं।
जी ज़रूर। हम्म। Yes, hope for the best.
एक विशेष चीज़ ग्रेसी जी, बहुत सारी ऐसी लड़कियाँ हैं जो फ़िल्म लाइन में आना चाहती हैं, लेकिन उनके पेरेंट्स हैं, जानते हैं कि बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है या वहाँ पैर जमाना बहुत ही कठिन है या कई दृष्टि से असुरक्षा की भाव भी पेरेंट्स में रहती है।
जी।
ऐसी जो लड़कियाँ हैं जो वहाँ भी अपना करियर बनाना चाहती हैं या पेरेंट्स जिनके अंदर थोड़ी-सी असुरक्षा का भाव रहता है, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे?
मेरे साथ भी ऐसा ही था बिल्कुल। जब मुझे ये फ़िल्मों के ऑफ़र आने लगे थे सीरियल के बाद, तो नेचुरली हर पेरेंट्स को लगेगा कि इस प्रोफेशन में अकेले लड़की को भेजेंगे तो शायद असुरक्षा है, लेकिन तो मैंने उनसे प्रॉमिस किया कि ऐसा कुछ भी काम नहीं होगा जिससे आपको कभी भी कुछ दुख हो या अफसोस हो किसी बात से। तो मैंने काफ़ी देर इंतज़ार किया कि जब तक राइट फिल्म नहीं होगी ना, मैं कोई और फिल्म साइन नहीं करूँगी। और फिर ऐसा ही हुआ, इतनी ब्यूटीफुल फिल्म थी, उसका स्क्रीन टेस्ट हुआ Lagaan का, और वही मेरा ड्रीम था। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये थी कि मैंने गॉड को अपना कंपेनियन बनाया था बिगिनिंग से ही। जब मैं पहली बार आई बॉम्बे, तो मैं अकेली थी, लेकिन मैंने तभी कहा कि अभी मैं अकेली नहीं हूँ, supreme father is with me. तो जो भी मेरे मन में बात होती थी मैं उन्हें शेयर करती थी कि this is what I want. और सीरियल भी जब शुरू हुआ तो मैंने कहा कि I hope कि लोग अगर मुझे पसंद करेंगे तो ही मैं कंटिन्यू करूँगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आर्टिस्ट की कि ऑडियंस जो उन्हें देख रहे हैं वो खुश हों, दुआएं दें है ना आर्टिस्ट को।
हम्म। जी, जी।
और फिर, अ, जो भी मेरे मन में संकल्प आते थे वो मैं शेयर करती थी और लेटर्स लिखती थी गॉड को, अपने मन की बात लिखती थी कि मुझे ऐसे ऐसे चाहिए।
वाह! <chuckles>
तो इतनी मुझे हेल्प मिली सिर्फ एक गॉड से बस।
हाँ, हाँ। क्या बात है।
मैं ये नहीं कह सकती कि मुझे और जर्नल, क्योंकि मैं किसी को भी नहीं जानती थी फिल्म इंडस्ट्री में।
<laughs> जी, जी, जी। तो लोग वहाँ गॉडफ़ादर ढूँढते हैं, लेकिन गॉड ही आपके फ़ादर हो गए।
तो <laughs> गॉड को मेरे <laughs> यस।
<laughs> एक बहुत सुंदर बात आपने कही कि गॉड को कंपेनियन बना लेना एक बहुत सुंदर बात है। ज़्यादातर ये देखा जाता है ग्रेसी जी कि जो अ, म, फ़िल्म लाइन से जुड़े हुए हैं, वो आध्यात्म में वैसी रुचि नहीं रखते हैं या उतनी रुझान नहीं रहती है या ऐसी एक मान्यता है कि यदि हम आध्यात्म से जुड़ जाते हैं, परमात्मा से जुड़ जाते हैं, तो शायद अपने करियर पे हम उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते हैं, हमारे अंदर वैराग्य का भाव आ जाता है और हम सब चीज़ें छोड़-छाड़ देते हैं।
हम्म। हाँ।
आपको क्या लगता है कि ये बात राइट है या आध्यात्म हमें आगे बढ़ाने में, उन्नति प्रदान करने में मददगार है?
बिल्कुल, म- मेरे लिए बहुत मददगार रहा बिगनिंग से ही। तो जब एक्टिंग शुरू की थी तो सबसे पहले मैंने रेकी सीखी, तो वहाँ मेरे जो टीचर थे वो सिखाते थे प्रोटेक्शन के लिए और कैसे प्योर थॉट्स हमारी सच हो सकती हैं, हमारे जैसे भी विचार रहें तो वो हम पूरा कर सकते हैं कितनी प्योरिटी के साथ।
जी। हुँ, हुँ।
आ, कि शुभ भावना हो कि हमें ना दुनिया में खुशी, अ, फैलानी है अपने काम के ज़रिए, इस तरह के थॉट्स देते थे। तो वो ज़रूर हमारी इच्छाएं पूरी होती हैं जब हम गॉड को अपना फादर बनाते हैं। एंड और बाकी भी जो जर्नी है, I think it is very helpful, जो आध्यात्मिकता है।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। जी।
फिर मैंने बुद्धिज़्म भी सीखा, बहुत से इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया और हमारे जो मेरे परिवार से बचपन से जो मुझे संस्कार मिले हैं, अ, गुरबानी के साथ जुड़ने के, मैं सिख परिवार की हूँ, तो उसमें भी जो, अ, मैंने सीखा था जपजी साहब, वो रेगुलर करना शुरू किया, सुखमनी साहब का पाठ, तो उसमें जो जो आंसर्स मैं चाहती थी मुझे मिलते थे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा। <chuckles> हाँ, हाँ, हाँ।
अ, परिवार का भी बहुत इसमें हाथ होता है।
जी, जी, जी। बचपन से ही एक आध्यात्मिक संस्कार आपके रहे हैं और इसने बहुत मदद की है।
उन जी। जी, बहुत मदद की मेरे यहाँ।
जी, जी। तो अ, और फ़िल्में जो हैं अ, ग्रेसी जी, जैसे युवा हैं आज के हमारे, तो ज़्यादातर अपने ठीक है करियर पे तो बहुत ज़्यादा फ़ोकस करते हैं, बहुत मेहनत करते हैं सफलता के लिए। क्या लगता है कि सफलता में कहीं न कहीं आध्यात्म भी हमारी बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है और यदि कर सकता है तो कैसे कर सकता है आपके अनुभव से?
एक्चुअली मुझे भी ऐसा लगता था पहले, इतनी ज़्यादा जानकारी नहीं थी आध्यात्मिकता की भक्ति में, तो कि जैसे हमें करियर में कुछ मिल गया या फाइनेंशियली मिल गया तो वो हमारी सफलता है।
हम्म, हम्म। जी।
फिर धीरे धीरे टाइम के साथ जब ऐसे अनुभव होने लगे तो मुझे पता चला सफलता क्या है।
हम्म, हम्म।
वो तो अंदर की जो खुशी है ना, वो बाहर की कोई भी चीज़ आपको नहीं दे सकती।
जी।
वो सबसे बड़ी सफलता है जो मुझे brahmakumaris से मिली। It's so beautiful. तो जब वो हम अचीव कर लेते हैं, बाकी की चीज़ें कुछ भी नहीं है। अब दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो अचीव नहीं कर सकते।
जी।
जब आपको अंदर की खुशी मिल गई तो यू कैन गेट एवरीथिंग.
हम्म। बिल्कुल। तो brahmakumaris के संपर्क में ग्रेसी जी आपका कैसे आना हुआ? क्योंकि आप तो वैसे भी बहुत व्यस्त रहती हैं पूरे भारतवर्ष में, डांस की परफॉर्मेंस, फिर आपकी फिल्में भी आप कई कर रही हैं।
जी।
लव यू टीचर मैंने सुना, इस फिल्म पे भी अभी आपका कार्य चल रहा है। तो इतनी व्यस्त होते हुए कैसे, मतलब brahmakumaris के संपर्क में कैसे आपका आना हुआ?
इसमें मैं अपने मम्मी के माध्यम से आई हूँ। तो मेरी मम्मी चाहती थी कि हम साथ में कभी जाएं और कोर्स करें और रेगुलर क्लासेस फिर शुरू करें।
हम्म, हम्म।
तो ऐसा समय मिल नहीं पा रहा था, बहुत समय से डिले हो गया। फिर एक ऐसा टाइम आया, मैं दिल्ली गई कुछ दस पंद्रह दिन के लिए, फ्री थी। तो फिर मम्मी ने कहा अभी आप पता करके आओ कि हमें कोर्स करना है। तो मैं ऐसे ही चली गई, बिल्कुल नहीं बताया अपना नाम। और फिर मैंने पूछा कि कब से आ सकती हूँ क्लासेस के लिए।
जी।
तो मुझे और डिटेल में पता नहीं था। तो दीदी बड़े प्यार से स्माइल करके बाहर आई और उन्होंने टाइम दिया मुझे और मैंने कहा फ़ीस, तो उन्होंने कहा बस समय ही आपको खर्च करना पड़ेगा। <laughs> वो मैं इतनी इम्प्रेस हो गई, जिस वृत्ति से उन्होंने कहा था ना, वो इतना टचिंग था कि ऐसे भी लोग हैं। और फिर मैंने रेगुलर मम्मी के साथ जाना शुरू किया कोर्स के बाद। फिर बॉम्बे आने के बाद क्लासेस शुरू की।
जी।
तो जब इनका एक शिवरात्रि का प्रोग्राम मैं फ़र्स्ट टाइम मैंने अटेंड किया, पर्सनली जब देखा सारी दीदियों को, तो मुझे लगा जैसे फरिश्ते होते हैं, इतना ग्लो फेस पे, उनकी स्माइल और जो बोलने का तरीका है और कंटेंटमेंट, संतुष्टता। तो मैं तो ग्लैमर वर्ल्ड से हूँ, उधर पहले अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा था, मगर ये चीज़ें मुझे इतनी अट्रैक्ट की। और जो शांति सबसे बड़ा जो है ना गिफ्ट है। और फिर उनके सबके अनुभव मैंने सुने, जो जो कैसे लाइफ में वो कितना, चाहे कोई भी सिचुएशन हो, लेकिन हम हमेशा खुश कैसे रहें और उस सिचुएशन को हम चेंज कैसे कर सकते हैं अपनी पावर से, शांति की पावर। और इतनी सारी, फिर जब मैं दादियों से मिली और उनका प्यार मुझे मिला, तब और भी ज़्यादा उन्नति होने लगी इस चीज़ में।
आ, तो हर चीज़ को बैलेंस करना आ गया। और मैंने रियलाइज़ ही नहीं किया कि धीरे धीरे एक साल में कैसे मेरी कुछ जो भी थोड़ी बहुत कमज़ोरियां होंगी काफ़ी सारी, वो एकदम से गायब। इतना प्रोग्रेस हो गया अंदर से। अब कोई छोटी बात पे अपसेट नहीं होना। होता क्या था, जैसे परिवार में किसी की हेल्थ ख़राब है तो मैं टेंशन, ऐसी छोटी छोटी बातों पे होता था, लेकिन वो सब अभी बिल्कुल नहीं।
हम्म, हम्म। जी। हाँ, हाँ। तो क्या विशेष चीज़ें यहाँ से आपने सीखी ग्रेसी जी जो बहुत मददगार साबित हुई आगे भी बढ़ने में, मन को शांत करने में, सफलता के लिए या खुशी के लिए, कौन सी ऐसी बातें रहीं, क्या-क्या विशेष और नई चीज़ें आपको सीखने को मिली?
बहुत सारी ऐसी बातें हमने सीखी हैं इस इंस्टीट्यूट से।
जी। हम्म, हम्म।
जो क्वालिटीज़ हम ऐसा ड्रीम होता था कि शायद ऐसा हो कि हर एक इंसान में एक परफेक्ट इंसान क्या होना चाहिए, वो ये है।
जी। हम्म, हम्म।
तो फिर पता चला अच्छा ये इंस्टीट्यूट का हेड कौन है, कौन चला रहा है।
हम्म।
सबसे बड़ी अचीवमेंट बताइए जिसको हम ढूंढ रहे थे कि ये institute almighty father himself has created, है ना।
जी, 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 जी। तो आपकी तो पहले से ही ये बात थी कि आपने गॉड को कंपेनियन बना लिया था और यहाँ आने के पश्चात जब इस बात की अनुभूति हुई कि परमात्मा ही वास्तव में इस विश्वविद्यालय के स्थापक हैं या वही इस कार्य को आगे बढ़ा रहे हैं, तो क्या और विशेष अनुभूतियाँ उनसे हुई आपको?
उनसे मुझे बहुत मदद मिली और इतना डायरेक्ट कनेक्शन पहले भी था, लेकिन आ, मैं उन्हें एक फॉर्म में, जैसे कभी गुरु नानक जी, हमेशा उन्हीं फॉर्म में याद करती थी बचपन से।
हम्म, हम्म। जी, जी।
फिर कृष्ण से भी मेरा बहुत प्यार था, तो हर एक से अलग अलग रिलेशन बनाया था, तो उन्हें किसी ना किसी फॉर्म में याद करती थी मैं।
अच्छा। <laughs>
हमारी गुरबानी में तो है निराकार, लेकिन निराकार से ऐसा नहीं। फिर पता चला डायरेक्ट इंट्रोडक्शन कि वो रहते कहाँ हैं और उनसे हम बात कैसे कर सकते।
हम्म।
इतनी क्लैरिटी से हर एक आंसर मिल गया ना मुझे। जो जो मैं लेटर्स लिखती थी सारी उम्र गॉड को, अब क्या होता है कि मैं उनकी लेटर्स पढ़ती हूँ।
हाँ, हाँ। वाह।
अब मैं <laughs> मेरा लिखना कम हो गया, मतलब प्रे <laughs> मुझे मुझे परमात्मा के पत्र आने लगे।
<laughs> अब आपको पत्र आने लगे परमात्मा से। <laughs>
तो प्रेयर था कि I am talking to God, और ये जो meditation है लिसनिंग टू गॉड, so beautiful.
हम्म, हम्म। बहुत सुंदर। जी, जी। तो ये एक जो विशेष बात brahmakumaris कहती हैं ग्रेसी जी कि अब परमात्मा इस सृष्टि पे अवतरित हो गए हैं और वही इस सृष्टि को परिवर्तित कर रहे हैं, नर्क को स्वर्ग में परिवर्तित कर रहे हैं और इस विश्वविद्यालय के द्वारा वही कार्य कर रहे हैं। इस बात से आप कितना इत्तेफाक रखती हैं और आपका इस विषय में कैसा अनुभव रहा है?
बिल्कुल सच बात है ये। इंस्टेंटली मुझे लगा कि ये जो मैंने दुनिया देखी है ये कोई आम इंसान या कोई भी ऐसा कर ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। क्योंकि मैंने बहुत से और ऐसी जगह मैं जा चुकी हूँ पहले और डिफरेंस मुझे पता चला कि ये ऐसा क्या है, इसमें कौन सी खास पावर है। और फर्स्ट टाइम जब ऐसा इंटरेक्शन हुआ तो ऐसा लगा कि अब इतना भटक के अब मैं घर आ गई। This is my house, finally I got my destination. यही है वो।
जी, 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 जी। और ये बात भी कही जाती है ग्रेसी जी कि राजयोग से परमात्मा के दर्शन हो जाते हैं, उनसे मिलन हो जाता है। आपने ये बात तो कही कि अब परमात्मा के पत्र आपको आते हैं, वो कैसे आते हैं ये भी ज़रूर हमसे शेयर करें, और ये भी कि क्या राजयोग के माध्यम से जो हम कह, कहते हैं, brahmakumaris कहती हैं कि परमात्मा के दर्शन होते हैं, परमात्मा का मिलन होता है, वो मिलन, वो दर्शन कैसा है और ये जो पत्र आपको मिलते हैं वो कैसा है?
वो दर्शन मैं कैसे वर्ड्स में एक्सप्रेस कर सकती हूँ, क्योंकि इच्छा थी पहले ही ढूँढने की और फिर ऐसा लगा कि ये उनका सिलेक्शन है, वो चूज़ करते हैं, उनको जो अपना काम कराना है तो वो किसी के माध्यम से कराते हैं, लेकिन पावर वही है।
जी।
इसमें हम बहुत से सीनियर लोग देखते हैं, जो जो हम सुनते हैं बड़ों से इस ईश्वरीय विश्वविद्यालय में, तो पावर उन्हीं की है, बाबा की ही, जिन्हें हम बड़े प्यार से बाबा कहते हैं ना।
<laughs> परमात्मा को।
मुझे नया, मैंने उनके बहुत सारे नाम रखे थे पहले, लेकिन यहाँ आके ठीक है अब बाबा कहने लग गए सब।
अच्छा। <laughs>
और आ, मुझे शुरू में जब मैंने मुरली क्लासेस अटेंड की तो मुझे कैसे बिलीव हुआ कि वो ये गॉड ही है, ये गॉड की ही लेटर है, तो क्योंकि जो भी बात मेरे मन में होती थी अगले दिन मुझे उसका आंसर मिलता था।
हम्म, हम्म। जी।
तो ये तो कोई इंसान नहीं बता सकता कि मेरी पर्सनल फीलिंग्स क्या हैं या मैंने अपनी चिट्ठी में क्या लिखा है, तो अगले दिन मुझे उसका जवाब, ये तो किसी को भी नहीं पता मेरे अलावा, only God knows.
हम्म। हम्म। Hmm.
So I was getting that answer every day.
वाह।
और फिर तो फेथ बढ़ता ही गया, अच्छा यही तो है जिन्हें हम ढूंढ रहे थे, this is what we call God.
<laughs> जी, जी।
और वो वहाँ रहते हैं लेकिन हमसे मिलने आते हैं सृष्टि पर, है ना।
हम्म, बिल्कुल।
We are so lucky.
हाँ, हाँ, हाँ। इस बात ही मैं आने वाला था ग्रेसी जी कि आप अ, Mt Abu में कई बार आ चुकी हैं जब से आप विद्यालय से जुड़ी हैं brahmakumaris से, और एक विशेष चीज़ जैसे मैंने पहले भी आपसे प्रश्न किया था कि परमात्मा का अवतरण और इस सृष्टि का परिवर्तन उनके माध्यम से हो रहा है, ये सचमुच एक बहुत बड़ी बात है जो brahmakumaris कहती हैं। सभी विश्वास नहीं कर पाते, कुछ विश्वास करते हैं। आप कई बार इस प्रभु मिलन में जो परमात्मा अवतरण का अवसर होता है उसमें आ चुकी हैं। आपका विशेष क्या अनुभव रहा कि सचमुच कैसे परमात्मा आते हैं और कैसे कार्य करते हैं, और ये बात हम कैसे कह सकते हैं कि सचमुच ये ईश्वरीय शक्ति ही है?
ये मुझे बिलीव ही नहीं होता था कि ये पॉसिबल भी है, लेकिन या तो पता नहीं क्या हो, कैसे गॉड ने, जैसे होता ना आंखों का ऑपरेशन कर दिया, वो दिखाई देने लग गया, थर्ड आई।
हाँ।
हाँ, तो ये अपने लिए तो पॉसिबल नहीं है रिकग्नाइज़ करना, लेकिन जब इट्स जस्ट अ फीलिंग, अंदर से फीलिंग होती है कि ये वही तो हैं जिन्हें हम कब से ढूंढ रहे थे।
हम्म,
जब फाइनली उनके सामने बैठे होते, मैंने वही कहा ना कि it's my home, he is mine, यही तो है मेरा। और बाकी सब जैसे मैं एक्टिंग में रोल करती हूँ वैसे ये सब रोल ही है।
हम्म,
तो the reality who is me, वो फीलिंग आती है।
जी। बिल्कुल।
जैसे मैं फिल्में जब करती थी बहुत सारी लगातार पाँच छः साल मैंने तीस फिल्में की, तो मैं थक गई थी।
हम्म,
फिर एक बार लगा अरे मैं कौन हूँ, मेरा नाम भी भूल गई इतने सारे कैरेक्टर्स प्ले करते करते। फिर जैसे कभी छुट्टी लेके घर जाती थी ना मम्मी के, ये अच्छा मैं ये हूँ, घर में मेरा पेट नेम कुछ और है, तो सब मुझे उस नाम से बुलाते थे कि ये मैं हूँ। तो ये ऐसी फीलिंग आती। यहाँ आए, उनके मुंह से डायरेक्ट सुना, मीठे बच्चे, वो मेरा नाम बुला रहे हैं ना।
हम्म,
I felt like I am at home now after playing so many roles. It was a wonderful feeling and the love he gives, इतना प्यार जो देते हैं, कोई दुनिया में ऐसा कोई इतना प्यार दे नहीं सकता जितना गॉड हमें देते हैं।
जी। बिल्कुल, इसीलिए उनको शायद प्यार का सागर कहते हैं, क्योंकि इतना प्यार देते हैं।
जी जी।
विशेष चीज़ एक और बात जानना चाहूँगा। जैसे मैंने प्रारंभ में भी आपसे ये बात पूछी थी कि कई लोग ये कहते हैं कि जब हम ईश्वर के इतने नज़दीक पहुंचने लगते हैं तो शायद हम अपने कार्य को हल्के में लेने लगते हैं या वो कार्य छूटने लगता है या उसमें हमारी परफॉर्मेंस कम हो जाती है। आप क्या कहेंगे ऐसे लोगों को जो ये मानते हैं, जो अलग-अलग फील्ड से जुड़े हुए हैं, चाहे इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, चाहे बिजनेस से जुड़े हुए हैं, चाहे स्टूडेंट्स हैं, क्या आध्यात्म में आगे बढ़ने से या ईश्वर के ऐसे नज़दीक पहुंचने से हमारी परफॉर्मेंस कम हो जाती है या हर स्तर पे हमारा परफॉर्मेंस बहुत बढ़ने लगता है?
हम्म, जी। मेरे साथ ऐसे ऐसे अनुभव हुए हैं, मैं बिलीव ही नहीं कर सकती थी कि मैं ये भी कर सकती हूँ, क्योंकि अब जो है मैंने डायरेक्शन शुरू कर दी, राइटिंग शुरू कर दी। कभी मुझे कोई ऐसे राइटिंग का विचार नहीं आया कि मैं एक प्ले लिखूंगी, म्यूज़िक की रिकॉर्डिंग, म्यूज़िक कंपोजिंग, ये सब इम्पॉसिबल था मेरे लिए। एक साल में मेरी इतनी इम्प्रूवमेंट हो जाएगी कला के हर क्षेत्र में, बाकी छोटे-छोटे कार्य भी वो सब भी इतने परफेक्शन से होने लग गए कि कभी-कभी तो जादू लगता है।
हम्म, हम्म।
तो मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी कोई पावर है या तो ही इज़ हिमसेल्फ डूइंग, वो खुद ही करते हैं सब काम हमें माध्यम बना के। लेकिन अगर मैं ऐसा सोचती भी पहले, तीन दो साल पहले कि मुझे कोई प्ले डायरेक्ट करना है तो कई साल लग जाते। अभी तो एक दो हफ्ते में सब रेडी भी हो जाता है।
वाह, क्या बात।
तो पिछले एक साल में मैंने पांच ऐसे डांस ड्रामास तैयार किए हैं ऑन माय ओन।
हाँ,
तो ये अचानक ही ऐसा प्रोग्रेस शुरू हो गया कि कोई भी कार्य में बस ये संकल्प करूँ कि मुझे ये ऐसा करना ही है तो वो ऑटोमेटिक हो जाता।
हम्म। जी जी, और इसका श्रेय सीधा-सीधा आप ईश्वर या आध्यात्म को ही देंगे।
डेफिनेटली ये नॉलेज से इतना कुछ क्रिएटिव होने लग गया है। तो इसलिए मैं कभी कोशिश करती हूँ कि क्लास मिस ना करूँ, क्योंकि उसमें हमेशा नए नए आइडियाज़ और मिलते रहते हैं।
हम्म, जी।
meditation में भी।
बिल्कुल। लोग meditation के लिए भी वक़्त निकालना आजकल सोचते हैं कि बहुत कठिन है, सुबह उठते हैं, देर रात तक काम करते हैं, लगता है सब चीज़ों के लिए वक़्त है, लेकिन meditation के लिए अब कहाँ से हम एक और वक़्त निकालें।
हम्म,
आपको क्या लगता है कि सचमुच बहुत ज़्यादा आवश्यक है meditation के लिए वक़्त निकालना ताकि हमारा सारा दिन बहुत सहज, सरल और सुखमय हो जाए?
बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अब जब से ये शुरू किया है, भले थोड़ा ही टाइम निकालें, लेकिन ये जो meditation है, राजयोगा, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है।
जी। हुँ, हुँ।
जैसे कि हम एवरीडे खाना खाते हैं शरीर के लिए, तो ये आत्मा का भोजन है जो बहुत ज़रूरी है। तो मुझे भी ऐसा लगता है कभी अगर व्यस्त होने से कभी मिस भी हो जाए तो फिर ऐसा लगता है कि बहुत दिनों से कुछ मिला नहीं भोजन। तो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि उससे हम महसूस करने लगते हैं कि हर क्षेत्र में सब कार्य हमारे कितने अच्छे हो जाते हैं, चाहे वो पर्सनल हो या सोशल, फैमिली, हेल्थ, कुछ भी हो, कोई भी बात का हमें इलाज जो है राजयोगा से मिलता है।
हुँ, हुँ। वाह! बहुत सुंदर। यदि हमारे दर्शकों को ग्रेसी जी आप सफलता के अपने जीवन के अनुभव से 3 सूत्र देना चाहें कि इन 3 सूत्रों पे अमल कीजिए और सफल हो जाइए जीवन में, तो वो 3 सूत्र क्या होंगे? <laughs>
मैं इस बारे में क्या कह सकती हूँ, खुद की पहचान, जो ज्ञान है कि आप अपने आप से ज़्यादा जुड़ें, अपने को पहचानें, परमात्मा को पहचानें, और तीसरा कि अब हमें क्या करना है।
बहुत सुंदर।
हम्म,
अपने को जाने, परमात्मा को जाने और अब मुझे क्या करना है, ये 3 चीज़ें जान लें तो निश्चित रूप से उन्हें सफलता प्राप्त होगी।
जी बिल्कुल।
चलिए, बहुत अच्छा लगा ग्रेसी जी, ऐसा लगता है कि हमारी बातों का सिलसिला ना थमे, आपसे हम यूँ ही बातें करते रहें।
Thank you, thank
आप इतनी सहजता से, जितनी आप ऑन स्क्रीन सहज रहती हैं उतनी ही ऑफ स्क्रीन भी सचमुच सहज है और बहुत अच्छे से आपने सभी बातों को हमारे दर्शकों के साथ रखा है।
okay, thank you
मैं चाहूँगा कि आप जब भी माउंट आबू आएँ, बार-बार हमारे दर्शकों से मुखातिब हों और जो भी आपको सुंदर अनुभव हो रहे हैं परमात्मा के साथ के, पत्र के, आपने बहुत अच्छी-अच्छी बातें रखी हैं, वो सब हमारे दर्शकों के साथ शेयर करते रहिएगा।
जी। हाँ,
आज की सुंदर चर्चा के लिए, आपके अनुभवयुक्त बातों के लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।
थैंक यू.
मित्रों, आप थी मशहूर अभिनेत्री Gracy Singh ji और सचमुच कितना आनंद आया, वक्त का पता ही नहीं चला, मुझे ही पता नहीं चला, मुझे लगता है आपको भी बिल्कुल वक्त का पता नहीं चला होगा। कितनी सुंदर बातें हैं, गॉड को अपना कंपेनियन बना लेना, अपना साथी बना लेना। हम तो उनसे बातें करते ही हैं, लेकिन वो भी यदि हमसे बातें करने लगे, उनका पत्र हमें प्राप्त होने लगे, सचमुच जीवन कितना आनंदित हो जाएगा ना। हम ये समझते थे कि शायद आध्यात्म के पथ पे हम अब 50-60 साल के बाद जाएंगे, एक उम्र होने के बाद, लेकिन आवश्यकता आज के दौर में ये भी है कि हम उनके नज़दीक पहुँचें, क्योंकि हर कला का विकास, हमारा सर्वांगीण विकास उनके सानिध्य से प्राप्त होता है, आध्यात्म से प्राप्त होता है। इसलिए मन में ये भ्रांति न रखें कि यदि हम आध्यात्म के पथ पे आगे बढ़ते हैं तो शायद हमारा सारा काम जो है वो ठप हो जाएगा और हम केवल आध्यात्मिक पथ पे ही चल पाएंगे। Gracy Singh ji एक जीती जागती उदाहरण है जो अपने फील्ड में कितनी सफल हैं, कितनी सारी वैल्यूज़, कितनी सारी क्वालिटीज़ परमात्मा ने इन्हें प्रदान की हैं और ये meditation से संभव हो पाया है, परमात्मा के सानिध्य से संभव हो पाया है। तो आप भी इस मार्ग पर आगे बढ़ें, अपना सर्वांगीण विकास करें, समाज और देश को बहुत कुछ दें, ताकि आप अभी भी और आपके जाने के बाद भी सभी आपको याद करते रहें। हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। एक नए मेहमान के साथ पुनः जल्दी आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार।